हे गाईज, वेलकम बैक टो यूट्यूब चैनल, आपको अपना सब्जेक्ट और क्लास लिखकर हमें वोट्सप करना है, आपको तुरंत आपके सब्जेक्ट के और आपकी क्लास के पूरे नोट्स जो भी आवेलेबल होंगे, वो सेंड कर दिये जाएंगे, हमारे जो वोट्स नमबर रहेंगे, वो हैं 86, 96, 85, 41, आप इस नमबर पर हमें वोट्सप कर सकते हैं, आप इस पर कॉल ना करें, कॉल रेसीव नहीं कर पाएंगे, क्योंकि काफी स्टुडेंट्स होते हैं, वो कॉंटिनियसली इस पर कॉल करते हैं, थैंक्यू सौ मच. परिजय चात्रो, आज हम हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन के बारे में सीखेंगे, श्रीमान, हेलो एलकेन क्या है? हेलो एलकेन एक रासाइनिक योगिक है जिसमें एलकेन के एक या अधिक हाइड्रोजन परमाणूं हेलोजन परमाणूं से प्रतिस्थापित होते हैं और हेलोजन क्या है शिरीमान? हेलोजन अभी क्रियाशील अथातू है जिसके साथ कर्शक इलेक्ट्रॉन है इसलिए क्या कोई भी मुझे बता सकता है कि हैलो एरीन क्या है? हाँ श्रीमान हैलो एरीन अणू है जिसमें हैलो जन अणू कार्बन अणूों के साथ आबंदित रहते हैं जो एक एरिल वले का हिस्सा है बहुत अच्छे रोहित इस पार्ट में हम हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन के बारे में और अधिक सीखेंगे उतेशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन को वर्की क्रेथ करना एलकिल हैलाइट और एरिल हैलाइट की नाम पद्धती पर चर्चा करना CX आबंध की प्रकृती की जानकारी हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन बनाने की विभिन विधियों के बारे में वड़न करना एल्किल हैलाइट और एरिल हैलाइट के भौतिक गुण धर्मों का वर्णन करना वर्गी करन हैलो एल्केन अथवा एल्किल हैलाइट वे यौकिक हैं जिसका सामानि सूद्र आर एक्स है जहां आर एक एल्किल अथवा प्रतिस्थापिस समू है और एक्स हैलो जन एफ सी एल्ल बी आर आई समू है हैलो एरीन अथवा एरिल हैलाइट वे यौकिक हैं जिनमें हैलो जन सीधे एरोमेटिक वले से जुडा रहता है उनका सामानि सूत्र ARX है जहां AR, फैनाइल अथवा प्रतिस्थापित फैनाइल है हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन को हेलोजन परमाणों की संख्या की अनुसार वर्गी क्रित किया जा सकता है इनको मोनो, डाई, अथवा पॉली हेलोजन योगिकों में वर्गी क्रित किया जा सकता है पॉली हेलोजन योगिकों में ट्राई, टेट्रादी चामिल है वर्गी करण कार्बन पर्माडों के संकरण के आधार पर मोनो हेलो योगिकों का वर्गी करण जैसा की नीचे दिया गया है किया जा सकता है हेलोजन योगिक जिसमें हेलोजन SP3 संकरित कार्बन अबंदित रहता है एलकिल हैलाइट अथवा हेलो एलकेन आर एक्स इनका समान सूत्र CNH2N जमा एक एक्स है इन्हें हैलोजन पर्माणू के प्रात्मिक, दुईतियक अथवा त्रीटियक कारबन अणू से आबन्धन के आधार पर पुना प्रात्मिक, दुईतियक अथवा त्रीतियक में वर्गी क्रिद किया गया है. एलिलिक हैलाइट ये वे योगिक होते हैं जिनमें हैलूजन परमाणूं कार्बन कार्बन दुई काबंध C बराबर C के समीप वर्ती SP3 संकरित कार्बन परमाणूं से आबंधित रहता है इन योगिकों में हैलूजन परमाणूं एरोमेटिक वले से जुड़े SP3 संकरित कार्बन परमाणूं से आबंधित रहता है यानि कि एक बैंजलिक कार्बन के साथ वर्गी करण हेलोजन योगिक जिसमें हेलोजन SP2 संकरित कार्बन वाइनिलिक कार्बन के साथ आबंदित होता है वाइनिलिक हेलाइट इन हेलाइडों में हेलोजन परमाणू कार्बन कार्बन दुई काबंध C बराबर्सी के SP2 संकरित कार्बन परमाणू से जुड़ा रहता है यानी एक वाइनिलिक कार्बन के साथ एरिल हेलाइड इन हेलाइडों में हेलोजन परमाणूं एरोमेटिक वलाई के कार्बन परमाणूं से तीधे आबंधित रहता है। उधारण हेलोबेंजीन नाम पद्धती एल्किल हेलाइडों के समाने नाम की व्यूतपत्ती के लिए एल्किल समों का नाम लिखने के पस्चाद हेलाइड का नाम लिखा जाता है। हेलो एरीन को IUPAC में एरिल हेलाइट कहा जाता है, सामानने अथवा ट्राइवियल पद्धती में भी यही कहा जाता है. डाइ हेलो यही प्रकार के हेलो जन परमानों होते हैं, इनको जेमिनल हेलाइट तथा विसिनल हेलाइट में वर्की क्रेट किया जाता है. जब दो समान हेलो जन परमानों समान कार्बन से जोड़े जाते हैं, तब उनको जेमिनल डाइ हाइलाइट कहते हैं. समाने नामकरण पद्धती में एलकलीडीन हैलाइट के रूप में नामित किया जाता है और आई यू पी एसी नाम पद्धती में उनको डाई हैलो एलकेन के रूप में नामित किया जाता है जब दो हैलोजन परमाणू नस्दी की कारवन परमाणू से जुड़े होते हैं तो उनको विसिनल डाई हैलाइट नामित किया जाता है उनको समाने नामकरण पद्धती में एलकलीन डाई हैलाइट के रूप में नामित किया जाता है और उनको आई यू पी एसी पद्धती में डाई हेलो एल के नामित किया जाता है। CX आबंध की प्रकृती हेलोजन पर्माणूं कार्बन पर्माणूं की तुल्ना में अधिक विद्धुत रणात्मक होता है। अताह एलकिल हेलाइट का कार्बन हेलोजन आबंध द्रुवित हो जाता है। इससे कारपन पर्माणू पर आंशिक धनावेश तथा हेलोजन पर्माणू पर आंशिक रनावेश आ जाता है। क्योंकि हेलोजन पर्माणू का आकार बढ़ता जाता है। अता समुह में नीचे की ओर फ्लोरीन से आयूडीन तक हेलोजन आबंध की लंबाई C-F से C-I तक बढ़ती जाती है। बनानी की विधियां ईल्कोहल से जैसकी रासायनी कभी क्रियाओं में दिखाया गया है, अल्किल हैलाइट एल्कोहल से बनाई चा सकते हैं। अल्किल हैलाइट को उतपादित करने की विभिन विधियां हैं। थायोनिल क्लोराइट की उप्यों की बहुत आसान विधि hai। चुकि दूसरे उत्पाद SO2 और हाइड्रो क्लोरिक एसिड कैसे हैं और आस्वन के क्रम्बें चुद्ध एलकिल क्लोराइट को छोड़ते हुए ये आसानी से निकल जाती है बनानी की विधियां हाइड्रो कार्बन से मुक्त मूलक हेलोजनन द्वारा पराबैंगनी प्रकाश अथ्वाताप की उपस्तिती में हेलोजन के एक एलकिन के साथ अभिक्रिया एलकिल हेलाइट अथ्वा हेलो एलकिन को बनानी का काम करती है एलेक्ट्रॉन रागी प्रतिस्थापन द्वारा एरिल हैलाइट को लुईस अम्ल उत्प्रेरक की उपस्तिती में जैसे की आईरन अथवा आईरन तीन, एरीन के हैलोजन, इलेक्ट्रोन रागी प्रतिस्थापन द्वारा बनाया जा सकता है बनानी की विधियां सैंड मायर अभिक्रिया जब जलिये खनिज अमल में घुली, एरोमोटिक, एमीन को सोडियम नाइट्रेट के साथ अभिक्रित किया जाता है, तब डाईजूनियम लवन बनते हैं सैंड मायर अभिक्रिया द्वारा बने घुल को क्यूपरस क्लोराइट अथवा क्यूपरस ब्रोमाइट से मिश्रित किया जाता है, तब वो डाईजूनियम समुह को C-L अथवा B-R द्वारा प्रतिस्थापित करता है यदि हम डाईजूनियम समुह को क्यूपरस हैलाइट की बजाए, आयोटीन द्वारा प्रतिस्थापित करें, तब हमें पोटेशियम आयोटाइट का उप्योग करते हैं बनानी की विधिया एल कीनों से हाइडोजन हैलाइट के संयोजन द्वारा हाइडोजन हैलाइट से अभिक्रिया करने पर एलकीन संगत एलकिल हैलाइट में परिवर्तित हो जाते हैं हाइलोजन संयोजन TCL4 में खुली ब्रोमीन के एलकीन में टालने से परिरामसरूप, सन्निथी यानि विस, डाइब्रोमाइट प्राप्त होता है बनाने की विधिया हाइलोजन विनिमाइ एलकील क्लोराइट ब्रोमाइट को चुशकु ऐसी टोन की उपस्तिती में अभिक्रिया कराने से एलकील आयोटाइडों को बनाया जा सकता है इस अभिक्रिया को पिंक क्लेस्टाइन अभिक्रिया भी कहा जाता है एल्किल फ्लोराइट को स्वार्ट्स अभिक्रियात्वारा बनाया जा सकता है, जिसमें एल्किल क्लोराइट ब्रोमाइट को धातू फ्लोराइट की उपस्तिती में गर्म किया जाता है. भौतिक गुण धर्म शुद्ध अवस्था में एल्किल हैलाइट रंगिहीन होते हैं, परंतू प्रोमाइट तथा विशेशकर आयोडाइट प्रकाश के संपर्क में आने पर रंगिहीन हो जाते हैं. गलनांक एवं कौतनांक ध्रूविये प्रकृति और संगत कारवनी खैलोजन योगिकों के हाइड्रो कारवन की तुल्ला में उच्छ आणविक द्रवेमान के कारण कारण कारवनी खैलोजन योगिकों में अंत्रा आणविक आकरशन बल दूईधुव दूईधुव तथा वांडर वाज प्रभल हो कौथनांकों की अपेक्षा अधिक होते हैं। एल्किल समू के लिए जैसे R, एल्किल हैलाइडों के कौथनांके घटने का क्रम इस प्रकार है। R I का उच्चतम कौथनांक होता है। R B R, R C L और R F का कौथनांक क्रम घटता जाता है। गलनांक एवं कौथनांक समाव यवी एलकिल हेलाइडों के लिए गलनांक शाखन के साथ खटता है, ये इसलिए है क्योंकि प्रिस्टिक शित्र को शाखन श्रंकला घटाती है और परिडामता अंत्रा अनुक आकरशन बलों को भी घटाती है. समाव यवी डाई हेलो बेंजीन के कौतनांग लगभग समान होते हैं. जो इसको क्रिस्टल लेटिस यानि जालक के लिए अच्छी तरह फिट बनाता है. घनत्व एलकिल क्लोराइड समानता पानी से हलके होते हैं, जबकि ब्रुमाइड और आयोडाइड भारी होते हैं. उनके घनत्व आर आई पड़ा है, आर बी आर पड़ा है, आर सी एल से जो ग्रम में है, फिर भी पॉली क्लोराइड पानी से भारी होता है. घुलन शीलता जिसके कारण से हलो एलकेन पानी में अल्प विलाइड होते हैं. हलो एलकेन कार्बनिक विलाइकों में घुलन शील होते हैं, जैसे की एथर एलकोहॉल और बेंजीन, क्योंकि इन में मुक्त हुई तथा आवश्यकूर्जा बराबर होती है. क्या आप जानते हैं? हलो एलकेन का प्रयोग लौधीमा करने अगनी शामकी अंद्रों, रेफ्रेजरेटर्स, प्रहणोदकों, विलाइकों और दवाइओं में किया जाता है. बहुत से हेलो कारबन घातक प्रदूशन कारक और विशाक्त होते हैं. उधारण क्लोरो फलियोरो कारबन सारे अंटाक्टिका में ओजोन परत के अवक्षय में अग्रणी हैं. हेलो एलकेन वे योगिक हैं जिनका प्रतीक आरेक्स है जहां आर एक अलकिल अथ्वा प्रतिस्थापित अलकिल समों है और एक्स हेलो जन एफसी एल बी आर आई है. हेलो एलकेन वे योगिक हैं जिनमें हेलो जन सीधे एक एरोमेटिक वलाई के साथ लगा रहता है. सामान नाम प्धधि में अलकिल हैलाइट को हेलो जन से लगे अलकिल समों के नाम और हैलाइट का नाम जोड़कर नाम आंकित करते हैं. IUPAC नाम पद्धती की पद्धती में एल्किल हैलाइट को हैलूजन प्रतिस्थापित हाइड्रोकार्बन के रूप में नामित किया जाता है एल्किल हैलाइट को एल्कोहॉल, हाइड्रोकार्बन और हैलूजन विनमेद्वारा बनाया जा सकता है क्लोराइड, ब्रोमाइड और आयोडाइडों का कौतनांग लगभग समान आणविक द्रविमान के हाइड्रोकारबन से उच्च होता है समाव यवी डाई हेलोपेंजीन के कौतनांग लगभग समान होते हैं समाव यवी डाई हेलो बेंजीन के गलनांग जर्व प्रकार से भिन होते हैं हेलो जन एलकेन पानी में अल्प विलाय होते हैं परिजए शात्रो आज हम हेलो एलकेन सथा हेलो एरीन के बारे में सीखेंगे किरीमान हेलो एलकेन क्या है? हेलो एलकेन एक रासायनिक योगिक है जिसमें एलकेन के एक या अधिक हाईडोजन परमाणों से प्रतिस्थापित होते हैं और हेलोजन क्या हैं शिरिमान? हेलोजन अभीक्रियशील अथातु हैं जिसके साथ कशक इलेक्ट्रोन हैं इसलिए क्या कोई भी मुझे बता सकता है कि हैलो एरीन क्या है? आँ श्रीमान हैलो एरीन अणू है जिसमें हैलो जन अणू कार्बन अणू के साथ आबंदित रहते हैं जो एक एरिल वले का हिस्सा है बहुत अच्छे रोहित, इस पार्ट में हम हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन के बारे में और अधिक सीखेंगे उतेशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन को वर्की क्रेथ करना एलकिल हैलाइट और एरिल हैलाइट की नाम पद्धती पर चर्चा करना CX आबंध की प्रकृती की जानकारी हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन बनाने की विभिन विधियों के बारे में वड़न करना एल्किल हैलाइट और एरिल हैलाइट के भौतिक गुण धर्मों का वर्णन करना वर्गी करन हैलो एल्केन अथवा एल्किल हैलाइट वे यौकिक हैं जिसका सामानि सूद्र आर एक्स है जहां आर एक एल्किल अथवा प्रतिस्थापिस समों है और एक्स हैलोजन एफ सील बी आर आई समों है हैलो एरिन अथवा एरिल हैलाइट वे यौकिक हैं जिनमें हैलोजन सीधे अरोमेटिक वले से जुड़ा रहता है उनका सामानि सूत्र ARX है जहां AR, फैनाइल अथवा प्रतिस्थापित फैनाइल है हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन को हेलोजन परमाणों की संख्या की अनुसार वर्गी क्रित किया जा सकता है इनको मोनो, डाई, अथवा पॉली हेलोजन योगिकों में वर्गी क्रित किया जा सकता है पॉली हेलोजन योगिकों में ट्राई, टेट्रादी चामिल है वर्गी करण कार्बन पर्माणों के संकरण के आधार पर मोनो हेलो योगिकों का वर्गी करण जैसा की नीचे दिया गया है किया जा सकता है हेलोजन योगिक जिसमें हेलोजन SP3 संकरित कार्बन अबंदित रहता है एलकिल हैलाइट अथवा हेलो एलकेन आर एक्स इनका समान सूत्र CNH2N जमा एक एक्स है इन्हें हेलोजन परमाणूं के प्रात्मिक, दुईतियक अथ्वा त्रीतियक कारवन अणूं से आबंधन के आधार पर पुना प्रात्मिक, दुईतियक अथ्वा त्रीतियक में वर्गिक्रित किया गया है। एलिलिक हैलाइट ये वे योगिक होते हैं जिनमें हैलोजन परमाणूं कार्बन कार्बन दुई का आबंध C बराबर C के समीप वर्ती SP3 संकरित कार्बन परमाणूं से आबंधित रहता है। बेंजलिक हैलाइट इन योगिकों में हैलोजन परमाणूं एरोमेटिक वले से जुड़े SP3 संकरित कार्बन परमाणूं से आबंधित रहता है। यानि की एक बेंजलिक कार्बन के साथ। वर्गी करण हेलोजन योगिक जिसमें हेलोजन SP2 संकरेट कार्बन वाइनिलिक कार्बन के साथ आबंदित होता है. वाइनिलिक हेलाइट इन हेलाइडों में हेलोजन परमाणू कार्बन कार्बन दुईकाबंद C बराबर्सी के SP2 संकरित कार्बन परमाणू से जुड़ा रहता है यानि एक वाइनिलिक कार्बन के साथ एरिल हेलाइड इन हेलाइडों में हेलोजन परमाणूं एरोमेटिक वलाई के कार्बन परमाणूं से सीधे आबंदित रहता है। उधारण हेलोबेंजीन नाम पद्धती एलकिल हेलाइडों के समाने नाम की व्युदपत्ती के लिए एलकिल समों का नाम लिखने के पश्चाद हेलाइड का नाम लिखा जाता है। हेलो एरीन को आई यू पी एसी में एरिल हेलाइड कहा जाता है। समानने अथवा ट्राइवियल पद्धती में भी यही कहा जाता है। डाइ हेलो जन योगिकों के लिए समानने अथवा ट्राइवियल पद्धती में O-M-P- का प्रियोग उपसर्ग के रूप में किया जाता है। लेकिन आई यू पी एसी पद्धती में एक दो, एक तीन, एक चार संख्याओं का प्रियोग किया जाता है। नाम पद्धती डाइ हेलो योगिक जिन में एक यही प्रकार के हेलो जन परमाणू होते हैं, इनको जेमिनल हैलाइट तथा विसनल हैलाइट में वर्की क्रित किया जाता है। जब दो समान हेलोजन परमाणू समान कार्बन से जोड़े जाते हैं, तब उनको जैमिनल डाई हाइलाइट कहते हैं। समाने नामकरण पद्धती में अलकलीडीन हैलाइट के रूप में नामित किया जाता है। और आई यू पी एसी नाम पद्धती में उनको डाई हैलो एलकेन के रूप में नामित किया जाता है। C-X आबंध की प्रकृती हैलोजन परवाणू कार्बन परमानू की तुल्ला में अधिक विद्धत रणातम कोता है, अता इलकिल हैलाइट का कार्बन हैलोजन आबंध द्रुवित हो जाता है। इससे कारपन परमानू पर आंशिक धनावेश सथा हैलोजन परमानू पर आंशिक रनावेश आ जाता है। क्योंकि हेलोजन पर्मानू का आकार बढ़ता जाता है आता समुह में नीचे की ओर फ्लोरीन से आयूडीन तक हेलोजन आबंध की लंबाई CF से CI तक बढ़ती जाती है बनानी की विधियां एलकोहल से जैसकी रासाइनी कभी क्रियाओं में दिखाया गया है एलकिल हैलाइट एलकोहल से बनाए जा सकते हैं एलकिल हैलाइट को उत्पादित करने की विभिन विधियां है थायोनिल क्लोराइट के उपियोग की बहुत आसान विधि है चुकि दूसरे उत्पाद SO2 और हाइड्रो क्लोरिक एसिड कैसे हैं और आस्वन के क्रम में चुद्ध एलकिल क्लोराइट को छोड़ते हुए ये आसानी से निकल जाती हैं बनानी की विधियां हाइड्रो कर्बन से मुक्त मूलक हेलोजनन द्वारा पराबैंगनी प्रकाश अथ्वाताप की उपस्तिती में हेलोजन के एक एलकिन के साथ अभिक्रिया एलकिल हेलाइट अथ्वा हेलो एलकिन को बनाने का काम करती है एलेक्ट्रोन ड्रागी प्रतिस्थापन द्वारा एरिल हैलाइट को लुईस अमल उत्प्रेरक की उपस्तिती में जैसे की आईरन अथवा आईरन तीन, एरीन के हैलोजन, एलेक्ट्रोन रागी प्रतिस्थापन द्वारा बनाया जा सकता है बनानी की विधियां सैंड मायर अभिक्रिया जब जलिये खनिज अमल में घुली, एरोमोटिक, एमीन को सोडियम नाइट्रेट के साथ अभिक्रित किया जाता है, तब डाईजूनियम लवन बनते हैं सैंड मायर अभिक्रिया द्वारा बने घुल को क्यूपरस क्लोराइट अथवा क्यूपरस ब्रोमाइट से मिश्रित किया जाता है, तब वो डाईजूनियम समुह को C-L अथवा B-R द्वारा प्रतिस्थापित करता है यदि हम डाईजूनियम समुह को क्यूपरस हैलाइट की बजाए, आयोटीन द्वारा प्रतिस्थापित करें, तब हमें पोटेशियम आयोटाइट का उप्योग करते हैं बनानी की विधिया एलकिनों से हाइडोजन हैलाइट के संयोजन द्वारा हाइडोजन हैलाइट से अभिक्रिया करने पर एलकीन संगत एलकिल हैलाइट में परिवर्तित हो जाते हैं हाइलोजन संयोजन TCL4 में घुली ब्रोमीन के एलकीन में टालने से परिरामसरूप, सन्निथी यानि विस, डाइब्रोमाइट प्राप्त होता है बनाने की विधिया हालोजन विनिमाए एलकील क्लोराइट ब्रोमाइट को शुशकु ऐसी टोन की उपस्तिती में अभिक्रिया कराने से एलकील आयोडाइडों को बनाया जा सकता है इस अभिक्रिया को पिंक क्लेस्टाइन अभिक्रिया भी कहा जाता है एल्किल फ्लोराइट को स्वार्ट्स अभिक्रियात्वारा बनाया जा सकता है, जिसमें एल्किल क्लोराइट ब्रोमाइट को धातू फ्लोराइट की उपस्तिती में गर्म किया जाता है भौतिक गुण धर्म शुद्ध अवस्था में एल्किल हैलाइट रंगिहीन होते हैं, परंतू प्रोमाइट तथा विशेशकर आयोडाइट प्रकाश के संपर्क में आने पर रंगीन हो जाते हैं गलनांक एवं कौतनांक ध्रूविये प्रक्रिती और संगत कार्बनी खैलोजन योगीकों के हाइडरोकारबन की तुल्ला में उच्च आन्विक द्रविमान के कारण कारण कारबनी खैलोजन योगीकों में अंत्रा आन्विक आकरशन बल, दूईध्रूव, दूईध्रूव तथा वौंटर्वाज प्रभल होते हैं, जिसके कारण ख्लोराइडों, ब्रोमाइडों तथा आयोडाइडों के कौथनांग समतुले दरवेमान वाले हाइडो कारबनों के कौथनांगों की अपेक्षा आधिक होते हैं। एलकिल समू के लिए जैसे आर, एलकिल हैलाइडों के कौथनांग के घटने का क्रम इस प्रकार है। आर आई का उच्चतम कौथनांग होता है। आर पी आर, आर सी एल और आर एफ का कौथनांग क्रम शा घटता जाता है। समाव यवी अलकिल हैलाइडों के लिए गलनांग के शाखन के साथ खटता है। ये इसलिए है क्यूंकि प्रिस्टिक शित्र को शाकन श्रंकला घटाती है। और परिडामता अंत्रा अनुक आकर्शन बलों को भी घटाती है। समाव यवी डाई हेलो बेंजीन के कौथनांग लगभग समान होते हैं। समाव यवी डाई हेलो बेंजीन का गलनांग पूरी तरह भिन है। पैरा समाव्यवी का गलनांग मोटे तोर पर आर्थ्रो तथा मेटा समाव्यवी की तुल्ला में सतर से सो डिगरी उच्छ तर रहता है। पैरा समाव्यवी का गलनांग समित सनचना के कारण है, जो इसको क्रिस्टल लेटिस यानी जालक के लिए अच्छी तरह फिट बनाता है। घनत्व एलकिल क्लोराइड समानता पानी से हलके होते हैं, जबकि रोमाइड और आयोडाइड भारी होते हैं। उनके घनत्व RI पड़ा है, RBR पड़ा है RCL से जो क्रम में है, फिर भी पॉली क्लोराइड पानी से भारी होता है। घुलन शीलता हेलोजन एलकेन पानी में अल्पविले है। हेलोजन एलकेन को पानी में घुलने के लिए हेलो एलकेन अड़ों और पानी अड़ों के बीच आबंध को तोड़ने के लिए उर्जा की आविशकता होती है। जब हेलो एलकेन अड़ों और पानी अड़ों के बीच आबंध बनते हैं तब बहुत कम उर्जा मुग्द होती है जिसके कारण से हेलो एलकेन पानी में अल्प विलाय होते हैं. हेलो एलकेन कार्बनिक विलाइकों में घुलनशील होते हैं, जैसे की एथर एलकोहॉल और बेंजीन, क्यूंकि इन में मुक्द हुई तथा आवश्यकूर्जा बराबर होती है. क्या आप जानते हैं, हेलो एलकेन का प्रयोग लौधीमा करने अगनी शामकी अंद्रों, रेफ्रेजरेटर्स, प्रणोधकों, विलाइकों और दवाईयों में किया जाता है. बहुत से हेलो कार्बन घातक प्रदूशन कारक और विशाक्त होते हैं. उधारण, क्लोरो फल्योरो कार्बन, सारे अंटाक्टिका में ओजोन परत के अवक्षय में अग्रणी है. सारांश आए, हमने जो कुस्ती का है, उसे संक्षेप में दोहराएं. हेलो एखेन वे योगिक हैं, जिनका प्रतीक आरैक्स है, जहां आर एक एलकिल अथवा प्रतिस्थापित एलकिल समौ है, और एक्स हेलोजन FCL BRI है. हेलो एखेन वे योगिक हैं, जिनमें हेलोजन सीधे एक अरोमेटिक वल्य के साथ लगा रहता है. सामान नाम पद्धती में एलकिल हैलाइट को हैलूजन से लगे एलकिल समुह के नाम और हैलाइट का नाम जोड़ कर नाम आंकित करते हैं IU-PAC नाम पद्धती की पद्धती में अल्किल हैलाइट को हैलोजन प्रतिस्थापित हैड्रोकार्बन के रूप में नामित किया जाता है अल्किल हैलाइट को एल्कोहॉल हैड्रोकार्बन और हैलॉजन विनमै द्वारा बनाया जा सकता है क्लूराइड, ब्रोमाइड और आयोडाइडों का कौतनांग लगभग समान अनविक द्रविमान के हाइड्रोकारबन से उच्च होता है समाव यवी डाई हेलोबेंजीन के कौतनांग लगभग समान होते हैं समाव यवी डाई हेलो पेंजीन के गलनांग सर्व प्रकार से भिन होते हैं हेलो जन एलकेन पानी में अल्प विले होते हैं